वर्ल्ड कब 2023 का खिताब तो भारत नहीं जीत पाया पर लेकिन भारतिये खिलाडियों ने इतिहास रच दिया जी हाँ दोस्तो गोल्डन वैट की बात हो चाहे गोल्डन बॉल की बात हो या मैन आफ दा टॉनामेंट की बात हो ये सभी प्राइजेज भारतिय खिलाडियों के नाम है जी हाँ इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि 2023 में जो प्राइजेज थे वो किस किस को मिले देखिए फाइनल का मैच था और फाइनल के मैच के बाद यहाँ पे प्राइज इस्ट्रिबूशन सेरमनी होती है और नरे किस किस को मिले हैं तो पहले नमबर पे प्लेयर आफ दा टौनामेंट विराट कोली जिन्होंने 765 रन और एक विकेट चटका है था थ्रूआउट दा टौनामेंट उसके बाद जो दूसरा प्राइज है टौनामेंट में सबसे जादा रन गोल्डन बैट विराट कोली 11 पार फाइनल मैच में बनाए थे और उस्टेलिया को जीत दिलाई थी उसके बाद चौथा प्राइज टौनामेंट में सबसे जादा नीजी स्कोर गलेन मैक्सवेल दोसो एक नाबाद इन्होंने अफगानिस्तान के खिलाब बनाया था टौनामेंट के सबसे जादा शतक कुिंट बोहिच शर्मा 31 छक्के मारके इन्होंने कीरतीमान रच दिया वर्ल्ल कप के इतिहास में आठवा प्राइज टौनामेंट में सबसे जादा कैच डेरल मिचल 11 कैच इन्होंने लिए नौवा प्राइज टौनामेंट में सबसे जादा विकेट जिसे गोल्डन बॉल मिला गया है वो है भारतिय खिलाडी मोहम्मद शमी 24 विकेट इनके नाम है दसवा प्राइज टॉनामेंट में एक मैच में सर्वस्रेस्ट गेंदबाजी वो भी मोहम्मद शमी न्यूजिलैंड के खिलाफ 57 रन देकर 7 विकेट ग्यारवा प्राइज टॉनामेंट में विकेट कीपर सबसे ज़्यादा डिस्मिसल कुंटिन डिकॉक बीस डिस्मिसल साउथ अफरीका के खिलाडी अगर आप यहाँ पे प्राइज डिस्रिब्यूशन में नज़र डालेंगे तो आपको साउथ अफरीका के खिलाडी दिखेंगे भारतिये खिलाडी दिखेंगे और यहाँ पे न बना रखा है वो है मैक्सवेल जोने अफगानिस्तान के खिलाफ बना रखा है अगर टोटैलिटी की बात करें तो यहां पे देखिए पूरे ग्यारा मैच में दस मैचों में अजय रही भारत पर लेकिन वर्ल्ड कप फाइनल में चोक कर गई और वहीं हम दूसरी तरफ बात कर है कि यह प्राइज सही हातों में गए है अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताए साइसाथ आपको वीडियो अच्छे लगी हो तो इस वीडियो आज शेयर करें चैनल पे आप नए है तो सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूले और देखते रहें तूफान स्पो